Hello friend, welcome to my channel Choti Si Rasoi. आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ bihar का फेमस Tisiori की रेसिपी। उसको अलग-अलग तरीके से बनाया जाता है। आज मैं आपको चावल के आटे से कैसे बनाएं वो मैं बताने जा रही हूँ। तो ये तीसी खाना बहुत ही हेल्दी होता है, तो आप इस तरह से बना के रख सकते हैं और सालों खा सकते हैं। तो घर का पिसा हुआ आटा है, रात को मैंने थोड़ा सा भिगो दिया था। आ, उसके बाद आप 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिए और उसके बाद आप इसको हल्का सा ट्राई कर लीजिए और पीस लीजिए, तो आपका घर का पाउडर बन के रेडी हो जाएगा। इसका वीडियो भी है आ, मेरे चैनल पे, आप देख सकते हैं। अब इसमें मैंने टोटल पहले 2 गिलास लिया था, लेकिन फूलने के बाद और पीसने के बाद ये 3 गिलास हुआ। तो हमने आटा ही पहले मेज़र किया, 3 गिलास लिया। उसमें कम से कम 12 से 15 गिलास पानी जाता है। तो पहले तो लगभग मैंने 10 गिलास के आसपास, 10-12 गिलास के आसपास डाला है। उसके बाद उसके अंदर मैं 1 चम्मच भर के अजवाइन, 1 चम्मच काली मिर्च का पाउडर, नमक और थोड़ा सा सोडा, 1 चुटकी सोडा डाल के पहले ही हम मिला लेंगे। सभी चीज़ों को एक साथ में हम घोल लेंगे, जिससे कि इसमें कोई लम्स नहीं पड़ेगा। उसके बाद ही हम इसे पकाएंगे और इसका एक हलवा घाटेंगे। तो ये चावल का हलवा पहले हम घाटते हैं और इसी से हमारे यहाँ पे हवावरी और Tisiori दोनों बनाया जाता है। चूड़े का भी बनता है, पोहा का। अगर इतना लंबा प्रोसेस नहीं करना है तो पोहे का भी बनता है। धीरे धीरे ये गाढ़ा होने लगेगा तो पानी आप इस टाइम पे भी ऐड कर सकते हैं। तो 4-5 गिलास मैंने और डाला था। पानी थोड़ा बहुत कम ज़्यादा लग सकता है, क्योंकि मेरा वाला जो था ना आटा मैंने थोड़ा दरदरा पीसा था, जिससे कि इसको आ, मिलाना और पकाना आसान होता है, नीचे चिपकने का डर कम रहता है। इसमें एक ही बात का दिक्कत होती है कि इसको कंटिन्यू आपको चलाना पड़ता है, नहीं तो नीचे जल जाएगा, तो उस बात का ध्यान रखिएगा। इसे 20 से 25 मिनट लगता है पकने में। आप देख सकते हैं कितना गाढ़ा हो गया था। और उसके बाद आप इसको हल्का ठंडा कर लीजिएगा। मैंने 2 पार्ट में अभी कर लिया है और इसमें मैंने धुला हुआ तीसी डाल दिया है, क्योंकि गंदगी बहुत होती है तो मैंने धुला हुआ तीसी डाल दिया। तीसी कम ज़्यादा भी आप डाल सकते हैं। आ, मुझे थोड़ा ज़्यादा तीसी वाला पसंद है तो मैंने थोड़ा ज़्यादा ही डाला, लगभग आधा में मैंने 250 ग्राम डाल दिया था। और टेस्ट करके देख लीजिएगा, अगर नमक कम लगे तो इस टाइम पे नमक डाल दीजिएगा, लेकिन नमक आपको हल्का कम ही डालना है, क्योंकि सूखने के बाद आ, ये और भी मतलब नमकीन हो जाएगा इसके लिए। तो मेरा बहुत कम था तो मैंने थोड़ा सा नमक और डाला है। उसके बाद इस तरह से छोटे-छोटे आप बड़ियाँ बना लीजिए, जिस तरह से आप देख रहे हैं। उसके बाद इसको 2 दिन तक धूप में सुखा लीजिए। पहला दिन आप इसको शाम को निकाल लीजिएगा कपड़े पे से, और दूसरा दिन फिर से सुखा लीजिए, जिससे कि ये अच्छे से सूख जाए। उसके बाद आप इसको एयर टाइट कंटेनर में भरकर साल भर रख सकते हैं, ख़राब नहीं होगा। और जब मन करे आप इसे फ्राई करके खा सकते हैं। ये जो Tisiori है ना, वो अगर पका हुआ चावल आपका बच गया है तो उसमें भी आप मिक्स करके सुखा के बना सकते हैं, बहुत अच्छा बनता है। तो चलिए मिलते हैं अगली रेसिपी में।